Hello everyone, welcome to our channel Naukri finders. मैं हूं आराध्य साक्षी के साथ। आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि यहाँ पे आपको कोई क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है। आप इस देश में कहीं से भी हो, कौन से भी कोने में से हो, आप बिंदास अप्लाई कर सकते हो क्योंकि ये Work From Home अपॉर्चुनिटी आ रही है। सो, यहाँ पे आपको बस क्या करना है कि ऑडियो या फिर वीडियो है उसको बस एडिट करना है as per the requirement and उनको सेंड करना है। यही करने के लिए आपको ten to twelve thousand rupees मिल रही है और ये सिक्स मंथ के आसपास का काम है। मैं आपको पूरी डिटेल में इंफॉर्मेशन दूंगा, आप एंड तक बने रहिए हमारे साथ। और अगर उसके पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे Instagram हैंडल को भी फॉलो कर दीजिए जिसका नाम है Naukri Finders। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सो, ये जॉब है ऑडियो मेकिंग एंड एडिटिंग की। स्टार्ट डेट जो है यहाँ पे वो इमीडिएटली है और ये जॉब कहाँ पे है? वंदना कोडिया। ये जो जॉब है मैं आपको बता दूं कि बहुत ही जेन्युइन है एंड ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म की तरफ से आ रही है जिसका नाम है इंटर्नशाला। इंटर्नशाला से ये जॉब अपॉर्चुनिटी आ रही है तो बहुत ही ज़्यादा जेन्युइन एंड ट्रस्टेड है ये। तो ड्यूरेशन रहेगा आपका सिक्स मंथ्स का और ये यहाँ पे आपको स्टाइफंड मिल रहा है ten thousand rupees per month. तो इसके साथ साथ आपको इंसेंटिव्स भी मिल रहे हैं, ठीक है। और ये completely work from home opportunity रहेगी। ये जॉब अपॉर्चुनिटी बहुत कम आती है ऐसी अपॉर्चुनिटी और इसकी लास्ट डेट जो है वो fourteen of July twenty twenty one है। तो आपको फोर्टीन ऑफ जुलाई से पहले पहले आपको यहाँ पे अप्लाई करना है। तो बहुत ही लिमिटेड सीट्स अवेलेबल है यहाँ पे, तो आप जल्दी अप्लाई करिए। सो, तो आपकी यहाँ पे रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या रहेगी? तो selected interns day to day responsibilities include, आपको पहला है कि फॉलो करना पड़ेगा इंस्ट्रक्शन जो भी डायरेक्टर देंगे, ठीक है। उसके बाद आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा, एडिट करना पड़ेगा, मिक्स ऑडियो ट्रैक्स करना पड़ेगा, जो भी ऑडियो देंगे उसको मिक्स करना पड़ेगा, इंस्ट्रूमेंट्स या वोकल जो भी है आपको पूरा डिटेल में एक ट्रेनिंग दी जाएंगी इसकी। एग्जैक्ट एटलीस्ट बताया तो जाएगा ही कि कैसे वर्क करना है आपको। Enhance the sound quality and add sound effects to the recording. अगर कुछ साउंड इफेक्ट्स ऐड करना रहा तो आप वो ऐड करोगे, और अगर फॉर एग्जांपल कोई नॉइज़ है साउंड में तो आपको वो रिमूव करते आना चाहिए, ठीक है। तो मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या स्किल्स रिक्वायर्ड है आगे में, ठीक है। तो उसके फिर अभी फोर्थ पॉइंट है कि play backing tracks and special effect during the live events. अगर लाइव इवेंट है तो आपको स्पेशल इफेक्ट देते आना चाहिए, जैसे कि बैकग्राउंड वगैरह जो है आपको चेंज करते आना चाहिए, उसको एडजस्ट करते आना चाहिए। फिर create and maintain sound libraries, तो जो भी वो साउंड लाइब्रेरीज रहती है, मतलब ऑडियो का जो भी डेटा रहता है आपको वो मेंटेन करते आना चाहिए। ऐसा ना हो कि कहीं वो मिसप्लेस हो जाए और जब ज़रूरत रही वो मिले ही ना, ठीक है। फिर उसके बाद स्किल्स रिक्वायर्ड की बात करते हैं। स्किल्स रिक्वायर्ड बहुत ही सिंपल है कि आपको video editing आना चाहिए, वीडियो मेकिंग आना चाहिए, Audio Editing भी आना चाहिए और साथ-साथ आपको एडोब एक्सडी जो ये है एप्लीकेशन है, आपको वो सॉफ्टवेयर पे वर्क करते आना चाहिए अच्छे से। सो, ये तीन स्किल्स है, बस इसके ज़्यादा कुछ नहीं है। आपको अगर एडोब एक्सडी नहीं आता है तो आप बिंदास यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो, आपको मिल जाएँगे every detail information regarding Adobe XD YouTube पे अवेलेबल है, तो आप वो सीख के भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। अगर आपका लग रहा तो आपको लगेगा ही ऑब्वियसली, ठीक है। फिर पर्क्स की बात कर रहे हैं, यहाँ पे पर्क्स कुछ ऐसा है कि सर्टिफिकेट मिल रहा है आपको। अगर आप स्टूडेंट हो तो आपको कॉलेज लेवल पे अगर सर्टिफिकेट चाहिए इंटर्नशिप के, तो आप ये बहुत ही ज़्यादा बेस्ट अपॉर्चुनिटी है क्योंकि ये इंटरेस्टिंग जॉब है यहाँ पे। तो लेटर ऑफ रिकमेंडेशन भी मिल रहा है, अगर आपको अच्छा लग मतलब उनको आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रहती है तो आप वो परमानेंट हायर भी कर सकते हैं। और मेन मतलब यहाँ पे फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर्स है, आप ट्वेंटी फोर सेवन में से कहीं से भी मतलब कभी भी आप यहाँ पे वर्क कर सकते हो। सो, ऐसा कोई दिया नहीं है कि कितने आवर्स वर्क करना है यहाँ पे, तो it depends on your work project. तो उसके बाद बात कर लेते हैं कि कौन अप्लाई कर सकता है। तो only those candidate who are apply, जो अप्लाई कर रहे हैं तो ये डेट के बीच में अवेलेबल हो, जैसे ट्वेंटी वन ऑफ जून से फोर्टीन ऑफ जुलाई के बीच में अवेलेबल हो तो आप अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे इमीडिएट हायरिंग दी गई है। सो, और छः महीने के लिए अवेलेबल रहने चाहिए आप, आपको रिलेवेंट स्किल्स एंड ये चीज़ में आपको इंटरेस्ट रहना चाहिए। मैं आपको बता दूं कि ये जॉब हाउस वाइफ के लिए भी है। अगर जो भी लेडीज़ या फिर वुमेन घर में है और वो कुछ वर्क करना चाहती है और उनको इंटरेस्ट है ऑडियो फिर video editing में, तो वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल जॉब है, बहुत ही स्वीट जॉब है, ऐसी अपॉर्चुनिटी बहुत कम आती है, तो आप जल्दी जाके अप्लाई करिए क्योंकि लास्ट डेट जो है इसकी फोर्टीन ऑफ जुलाई है। So that's it for today's video. अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए एंड हमारे Instagram हैंडल को भी फॉलो कर दीजिए। Thank you and have a nice day.